ग्यारह में जो भी पैसा आप जीतते हो वो आपके bank account में आता है। बहुत ज़रूरी है कि हम इस चीज़ को जान लें कि अभी तक सक्सेसफुली आपका bank account जो है verified हुआ है कि नहीं, क्योंकि सक्सेसफुली verified नहीं है तो कितना भी पैसा आप जीत लो bank account में वो मंगवा नहीं सकते हो। इसलिए जो तरीका आपको बता रहे हैं उससे आप चेक कर पाओगे कि आपका bank account verified हो चुका है। अगर नहीं होगा तो अभी आपको वो भी आप पता कर पाओ, कर पाओगे। लेकिन इसके लिए सबसे पहले हमको कहाँ जाना पड़ेगा, हमको Dream11 का मोबाइल एप्लीकेशन पर जाना होगा और वहाँ से जो तरीका हम बता रहे हैं वो ध्यान से आँख खोल के देख लीजिए, उससे आपको समझ में आएगा कि कैसे हम अपना bank account verified है या नहीं पता कर सकते हैं। तो रखिए, bank account जो verified होता है उससे पहले आपको पैन कार्ड को verify करना है। Bank account का verify करने समय आपको जो बैंक का स्टेटमेंट या चेक बुक का कैंसिल चेक का स्कैन कॉपी या पासबुक का स्कैन कॉपी डाल सकते हो। सारा डिटेल बिल्कुल सही सही डालना है बैंक का, ताकि कोई भी बाद में आपको समस्या ना होए। सबसे पहले Dream11 का एप्लीकेशन ओपन करना है, गूगल प्ले स्टोर में मिल जाएगा आपको ये वाला। तो हमको चेक करना है कि आपका bank account verify है या नहीं। यहाँ पर जो है आपका जो प्रोफाइल आइकन है इसके ऊपर में क्लिक करना है, बैलेंस के ऊपर में जाना है। अब यहाँ पर देखिए, अगर आपका bank account successfully verified है तो ये जो विनिंग अमाउंट लिखा हुआ है ना, ये आपका फोर्टी नाइन रुपी, इसके सामने लिखा होगा विड्रॉ इंस्टेंटली। इसका साफ मतलब ये है कि आपका bank account verified हो चुका है जो आपने सबमिट किया है। विड्रॉ इंस्टेंटली लिख दिया मतलब bank account verified है। अगर यहाँ पर लिख दे वेरीफाई टू विड्रॉ, विनिंग के सामने लिख दे वेरीफाई टू विड्रॉ, तब समझ लीजिए कि अभी तक आपका अकाउंट verify नहीं हुआ है। तो अभी तो लिखा है विड्रॉ इंस्टेंटली, इसका मतलब है इस अकाउंट में आपका bank account verify हो चुका है। तो ये सब पहचानने का सबसे बढ़िया तरीका है। अब जानना चाहते हो कि कौन सा bank account verified है, तो यहाँ पर क्या करना है आपको, देखिए नीचे में माई के वाई सी डिटेल है, इसको क्लिक करना है। तो यहाँ पर देखिए bank account तो verified लिख भी कर रहा है आपका, ऐसे भी मालूम चल गया कि आपका verified हो गया, लिख दिया है। अब पता करना है कौन सा bank account verified है, तो ये एरो को क्लिक करना है। आपने जो भी bank account detail दिया हुआ है उससे रिलेटेड सारा इन्फॉर्मेशन दिखाएगा, जो भी बैंक का नाम है, ब्रांच है, स्टेट है, सब दिखाएगा। तो यहाँ से आप इसको जो है ना वेरीफाई कर सकते हो। Verified तो हो ही गया है ये वाला, और यहाँ से आप बदलना चाहे तो बदल भी सकते हो, सब यहाँ डिटेल आपको मिल जाएगा। पूरा तरीका बता दिए। रउरा लोगों के कोनो कमेंट वमेंट बात बताई, video बनावल जाई, टेंशन ना लेवे के बा। जय हिंद। Join करे खातिर referral code बा video के डिस्क्रिप्शन में, फॉलो कर लेम। जय हिंद।